दोस्तों, आज की ये वीडियो होने वाली है आपके बहुत काम की, अगर आप मारुति सुजुकी brezza गाड़ी में इंटरेस्टेड हैं तो। अब हम सभी को पता है कि मारुति brezza जो गाड़ी है उसमें आपका जो मिड वेरिएंट है वीएक्सआई, वो आपका सबसे ज्यादा बिकने वाला वेरिएंट है। लेकिन आज इस वीडियो के थ्रू मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आपको ये गाड़ी खरीदनी है तो इस वेरिएंट में मत खरीदना, क्योंकि अभी इस गाड़ी के अंदर आपको एक ऐसा अपडेट देखने को मिला है जिस वजह से आपकी brezza VXI बिल्कुल भी वैल्यू फॉर मनी नहीं रहेगा वेरिएंट। दोस्तों, मैं आज आपसे बात करने वाला हूं कि अगर आप एक मारुति की गाड़ी लेने जाते हो तो सबसे पहली चीज जो आपको चाहिए होती है वो है उसका माइलेज। और यहाँ पर अब वीएक्सआई और जीएक्सआई वेरिएंट के अंदर आपको माइलेज का डिफरेंस देखने को मिलेगा। अभी कुछ टाइम पहले पिछले साल मारुति ने स्मार्ट हाइब्रिड अपनी brezza मैनुअल से हटा दिया था और ये सिर्फ ऑटोमेटिक गाड़ी में आपको देखने को मिलता था। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यहाँ पर कितना पैसे का डिफरेंस आपको इन दोनों गाड़ियों में देखने को मिलता है, उसके साथ साथ फीचर्स का क्या डिफरेंस है और जो सबसे बड़ा अपडेट है कि यहाँ पर स्मार्ट हाइब्रिड आपका ZXI और ZXI plus variant में आपको देखने को मिल जाता है, जिस वजह से आपको माइलेज में कितना डिफरेंस आता है और यहाँ पर आपके लिए क्या कुछ बेनिफिट होने वाले हैं। तो आप हैं दोस्तों EM cars everymade cars पर, जहां पर मैं आपके लिए automotive related all sorts of information लेकर आता हूं विद कंप्लीट ऑनेस्टी, और मैं पूरी कोशिश करता हूं कि आपके कार बाइंग प्रोसेस ईज हो सके और आप एक बेहतर डिसीजन ले सकें। तो दोस्तों, सबसे पहले शुरुआत कर लेते हैं इन दोनों गाड़ियों के प्राइसेस के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों आपको वीएक्सआई जो है वो नौ लाख पैंसठ हजार रुपए की देखने को मिल जाती है और ZXI जो है वो आपकी ग्यारह लाख पांच हजार रुपए की देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर पूरा पूरा एक लाख चालीस हजार रुपए का डिफरेंस देखने को आपको मिलता है। लेकिन मैं आपसे कहूंगा कि आप इस एक लाख चालीस हजार रुपए के डिफरेंस को मत देखना, थोड़ा सा अपना डीपी पोर्शन बढ़ाना, थोड़ा सा अपना लोन वाला पोर्शन बढ़ाना और brezza ZXI को लेकर आना। अब ऐसा क्यों मैं कह रहा हूँ, सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ कि ZXI variant में आपको क्या कुछ एक्स्ट्रा देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको एलॉय व्हील्स देखने को मिलते हैं इस गाड़ी में, यहाँ पर आपका वैनिटी मिरर आ जाता है सनवाइजर पे, आपको रिवर्स पार्किंग कैमरा देखने को मिल जाता है, आपको यहाँ पर क्रूज कंट्रोल देखने को मिल जाता है जो हाईवे पर आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा, क्योंकि वहां पर आप कंसिस्टेंटली गाड़ी को एक स्पीड पर कंट्रोल कर सकते हैं और आराम से प्लस माइनस से थोड़ा बहुत स्पीड में वेरिएशन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको पुश स्टार्ट स्टॉप बटन देखने को मिलता है, इस वजह से आप अपनी गाड़ी में बिना की इंसर्ट करे आराम से उसको स्टार्ट और स्टॉप कर सकते हैं। यहाँ पर आपको टिल्ट और टेलीस्कोपिक दोनों फीचर्स के साथ स्टीयरिंग व्हील देखने को मिलता है। रियर आर्मरेस्ट आपको देखने को मिल जाता है विद कप होल्डर्स। आपके इंटीरियर्स डुअल टोन हो जाते हैं। आपकी जो रियर स्प्लिट सीट्स है वो आ जाती हैं इसमें सिक्सटी फोर्टी की रेशो में। तो उसमें क्या होगा कि अगर आपका लगेज ज्यादा है तो आप एक सीट को स्प्लिट कर कर वहां पर भी लगेज को अकोमोडेट कर सकते हैं और साथ ही साथ एक पैसेंजर भी वहां पर बैठ सकता है। उसके बाद में यहाँ पर आपका सनग्लास होल्डर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपका रियर वाइपर भी आ जाता है वॉशर के साथ में।
यहाँ पर आपको एक बहुत अच्छी चीज सनरूफ देखने को मिल जाती है, जो कि बहुत सारे इंडियंस पसंद करते हैं और लोग चाहते हैं कि उनकी गाड़ी में ये फीचर होना चाहिए। अब उसके साथ साथ यहाँ पर आपको एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प भी देखने को मिल जाता है, जो आपकी विजिबिलिटी को काफी ज्यादा एनहेंस करता है। और यहाँ पर आपको वैनिटी मिरर पे लाइट्स भी देखने को मिलती हैं। यहाँ पर आपको जो सिस्टम मिलता है उसमें वायरलेस एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले की कनेक्टिविटी आती है और चार स्पीकर के साथ यहाँ पर आपको दो ट्विटर भी देखने को मिल जाते हैं। इतना सब कुछ इस गाड़ी में आपको देखने को मिलता है, कंप्लीट पैकेज बन जाती है। सनरूफ भी आ रही है, एंड्रॉइड ऑटो भी आ रहा है, एलईडी हेडलैम्प भी आ रही है, स्टीयरिंग व्हील भी आपका जो है वो दोनों तरीके से एडजस्ट आ रहा है, क्रूज कंट्रोल, सब कुछ मतलब आपको इस गाड़ी में वो मिल जाता है जो कि एक गाड़ी को प्रीमियम बनाता है। अब बात कर लेते हैं और इस गाड़ी में ऐसा क्या मिलता है जिस वजह से ये वीडियो बनाई जा रही है, वो ये कि यहाँ पर आपको अब स्मार्ट हाइब्रिड भी देखने को मिल जाता है। स्मार्ट हाइब्रिड बेसिकली होता क्या है दोस्तों, एक छोटी बैटरी होती है जो कि को पैसेंजर के नीचे लगाई जाती है, जहां पर कि आपको इस गाड़ी में जब ये इतना ज्यादा पावर कंज्यूम नहीं कर रही होती है, आइडियल कंडीशन में होती है, तो ये बैटरी पे स्विच हो जाती है और आपका फ्यूल कंजम्पशन जो है वो कम हो जाता है। अब इससे होता क्या है, सिर्फ इतना होने से आपका माइलेज लगभग ढाई किलोमीटर पर लीटर का इंक्रीज हो जाता है। तो आप देखो यहाँ पर जो आपका वीएक्सआई मैनुअल का जो माइलेज है वो 17.38 है और आपका ZXi manual का जो माइलेज है वो 19.89 है, लगभग 20 का माइलेज। तो आप खुद से सोच के चलो कि आप अगर एक लाख रुपया सवा लाख रुपया एक्स्ट्रा लगा रहे हो तो आपको कितने सारे बेनिफिट्स देखने को मिल रहे हैं और हो सकता है इस वाले वेरिएंट पर आपको थोड़ा सा डिस्काउंट भी देखने को मिल जाए, जो सब्जेक्ट टू है अवेलेबिलिटी ऑफ कार पे और इन सारी बातों पर। तो मैं तो यही कहूंगा आपसे कि अगर LXI ले रहे हो तब तो देखो कोई चारा ही नहीं है, क्योंकि आपका बजट कॉन्स्टेंट है। पर अगर VXI के लिए जा रहे हो तो VXI के लिए मत जाओ, या तो LXI के लिए जाओ, या फिर जाना है तो फिर सीधा ZXI या ZXI plus के लिए जाओ। और यहाँ पर मेरे हिसाब से ZXI variant सबसे ज्यादा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट इस गाड़ी में बन जाता है। और ये सिर्फ आपका जो है मैनुअल वेरिएंट के लिए है, क्योंकि ऑटोमेटिक में तो ये स्मार्ट हाइब्रिड आता ही है और यहाँ पर सीएनजी में भी आपको ये फीचर देखने को नहीं मिलता, तो वो मैटर नहीं करता। I hope ये वीडियो देखकर आपको कहीं ना कहीं क्लैरिटी मिली होगी कि कौन से वेरिएंट के लिए जाना चाहिए और क्यों जाना चाहिए। अगर माइलेज मैटर करता है तो VXI के लिए जाओ। Thank you so much for watching this video. इसी तरीके की वीडियोस के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कीजिए ताकि आपको आने वाली जानकारी भी मिलती रहे। Bye bye, take care of yourself and remember always drive safe. Bye bye दोस्तों।